नमस्ते किसान भाइयों, मैं डॉक्टर विजय जोशी आज फिर से SV AQUAFARM CONSULTANT की तरफ से आपके सामने आया हूँ। आज एक महत्वपूर्ण विषय है, वो है मछली को होने वाली फफूंदजन्य बीमारी और इससे कैसे बचाव करें। देखिए, तालाब बहुत सुंदर दिख रहा है, पानी बहुत अच्छा है, मछली भी देखो किसान हमारा कितना खुश है। लेकिन फिर भी ये मौसम जो है अभी ठंडी का मौसम है, टेम्परेचर कम हो जाता है, आठ डिग्री, टेन डिग्री, दस डिग्री, ग्यारह डिग्री, सोलह डिग्री तक टेम्परेचर जाता है। और ऐसा जब पानी ठंडा होता है, पानी का टेम्परेचर कम होता है, तो अपने मछली को फफूंद की बीमारी होने की संभावना बहुत बड़ी होती है। अभी देखिए, पहले यहाँ पर आप देख सकते हैं ये जो मछलियाँ दिख रही है, आप अगर इसको गौर से देखें तो आपके समझ में आएगा कि एक मछली की आंख पे फफूंद आ गए हैं, वैसे उसके पर पे भी फफूंद दिख रहे हैं, ये देखना ज़रूरी है। ये तो फफूंद की शुरुआत है, ये शुरुआत है, शुरुआत। अभी इसके बाद दूसरा देखो, यहाँ भी जो पर है, पर में पूरे फफूंद आपको नज़र आ रहे हैं और आसपास के पानी में भी फफूंद है। ये जो फफूंद है ये फैलते हैं और दूसरे मछली को फफूंद की बीमारी लगाते हैं। अभी इसके बाद क्या होता है कि फफूंद जब बढ़ जाता है तो ये जो उसके गलफड्डे होते हैं मछली के, गलफड्डे पे भी हमला करता है। गलफड्डे जो लाल रंग के होते हैं उसका रंग भूरा होने लगता है, गलफड़े काम करना बंद कर देते हैं। इसके बाद और ऐसे होता है, जब ये ज़्यादा बीमारी बढ़ती है तो फफूंद के दाने बनते हैं काले रंग के और वो गलफड़ों पे दिखने लगते हैं। अभी इससे क्या होता है कि मछली को सांस लेना मुश्किल हो जाता है, क्योंकि सांस तो वो गलफड़े से लेती है और जब वहाँ फोड़े आ जाते हैं या वहाँ दाग आ जाते हैं तो सांस नहीं ले सकती है। तो ऐसी स्थिति में फिर मछली मरना आरंभ हो जाता है। पहले दिखता है मैं चार मछली मरी, पांच मछली, इतना ज़्यादा ध्यान नहीं देता है किसान, लेकिन उसे ध्यान देना बहुत ज़रूरी है क्योंकि ये बढ़ता जाता है और हो सकता है कि सभी मछली मर जाए। अभी देखिए ये क्यों होता है, फफूंद की बीमारी क्यों होती है। तो इसके दो प्रमुख कारण हैं। पहला कारण तो है कि पानी का तापमान कम होना, टेम्परेचर कम होना, पहले इसे बताया मैंने। और दूसरा है कि जब पानी का तापमान कम होता है तो मछली खाना कम खाती है, भोजन कम लेती है। ऐसे समय में उसे हम कम भोजन नहीं देते, जो पहले देते थे वही भोजन किसान देते रहता है। परिणाम स्वरूप ये जो है खाना वो खाती नहीं, भोजन खाती नहीं, वो बचता है और फिर वहाँ फफूंद तैयार हो जाता है।
इसलिए दो बातें करना बहुत ज़रूरी है। पहली बात तो यह है कि पानी का तापमान बढ़ाया जाए। इसलिए अगर बोर आपके पास है, बोर के पानी का तापमान थोड़ा ज़्यादा होता है, तालाब का पानी निकालना है, एक फीट, दो फीट, तीन फीट जितना निकाल सकते हैं, और उसमें नया पानी बोर का डालना है। एक बात। दूसरी बात यह है कि मछली को भोजन कम देना है। देखना है कि मछली को हम भोजन देते हैं, वो खाती है या नहीं खाती है, और इस हिसाब से भोजन कम देना है। ये दोनों बातें किए तो फफूंद का कंट्रोल हो सकता है। फिर भी अगर फफूंद तैयार हो रहा है तो हम इसमें कॉपर सल्फेट या नीले थोथे का इस्तेमाल कर सकते हैं। एक किलो एक एकड़ के लिए नीला थोथा लेकर उसके चार पोटली में छोटे-छोटे कपड़े के बांधना है और पानी के अलग-अलग भाग में इसको हमको तैराना है। धीरे-धीरे जो नीला थोथा है पानी में जाता है और वह जो हमारा फफूंद यानी फंगस है उसको मार देता है। ये एक हो सकता है। कोई जो मेरे किसान भाई है उनके पास ब्रूडर्स है, बड़े-बड़े फिश है कि जो अगले सीज़न में उन्हें पिल्ले देने वाले हैं, एक चार किलो, पाँच किलो, छः किलो के हैं, अगर इनको फफूंद आ जाए तो उसका इलाज तो करना बहुत ज़रूरी है। इसलिए इनको अलग लिया जाए और उनके उनके वहाँ हमें सॉल्ट का ट्रीटमेंट या जिसको खड़ा नमक होते हैं, खड़ा नमक का ट्रीटमेंट देना ज़रूरी है, जिससे कि फफूंद निकल जाए और मछली अपने बीमारी से मुक्त हो जाए। तो देखिए आपको ये वीडियो कैसा लगा मुझे बताइए, लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए, आपकी ज़्यादा से ज़्यादा मित्रों को शेयर कीजिए। धन्यवाद।